प्यारे भगतों, आप सभी भगतों को बहुत बहुत आशिरवाद, आप सदैव खुश रहें, स्वस्त रहें, ऐसा हमारा आशिरवाद है और ऐसी ही हम इश्वर से हिर्दे से प्रार्थना करते हैं आप सब के लिए, आपकी जितनी वी शुबमनो कामनाई हैं वो सिग्र पू अरे भगतों जादू होगा, हर प्रकार की समस्या दूर होगी, हर प्रकार की बिमारिया दूर होगी, टैंसन दूर होगी, आपकी शक्तियां जागरित होगी, पर मात्मा से आप जुड़े रहोगे, आपको एनर्जेटिक फील होगा, आपको सकारात्म कुर्जा मिलेगी, औ और आपका Depression दूर होगा, अनन्त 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 लाभ है, आपको देखो, सारीरिक, आध्यात्मिक और मानस्च, निनों प्रकार के लाभ होंगे, ऐसा करने से, करना क्या है वो देखो, दिन में 24 गंते हो, ज़िपने दिना है, ज़िन ओर रात में 1 तिन में 24 गंते, 24 ग गंटे का इंतराल बना लो आप सुवे पांच बजे उड़ गे तो रात को नो दस बजे सोते हो और सोते समय फिर करके सोना है आपके मन में यह प्रिशन आ सकता है कि चोविस बार कैसे करेंगे क्योंकि चोविस गंटे तो आप जंगते नहीं हो सोना भी तो है ना उसके लिए आपको यह करना है कि मानलो आप रात को चार गंटे सोते हो और आपने बीस बार कर लिया दिन में मतलो जब तक सोने गए जब तक है तो सोते समय आप चार बार एक बार में सांस ले लो और रोक लो चोड़ दो यानि कि चार वो जाएंगे बीस आपने पहले कर जितने गंटे आप रात को सोते हो उतने गंटे आप एक्स्ट्रा ले लो पहले ही तो आपके पूरे चोविस मनने जाएंगे पर क्या करना है बस सुबह उठते ही और उसके बाद जब भी आपका एक गंटे में अध्य गंटे में डेड़ गंटे में याद आए लेकिन टोटल इतने कर देना एक बार स्वांस खीचनी है से और जितनी देर आप रोक सकते रोखो फिर छोड़ दो बैस एक बार बस अपना काम क हैं इससे आपको किया होगा इससे वह होगा पैरे बगतों आप स्वासों के द्वारा परमातमा से जूड़ रह रहे में आप लोख भी रहे हो यानि कि उस परहन शक्ति को को रोक रहे हो खर बिमारियां दूर उँगी, क्योंकि जब आप स्वांस लेकर और स्वांस को रोकोगे, तो रोकते ही जो सारे बिमारियों को दूर करेगी, बाकी पेहरे बगतर और जी मारी है, मरजी आपकी है, अब हम अपनी ब़ाणी को विराम देते हैं, जैए श्री राम पहरे